नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं News4Nation पर। नए संसद भवन की जरूरत क्या थी, ये सवाल Nitish Kumar, जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष Lalan Singh और उनकी पार्टी लगातार पूछ रही है, लेकिन उन्हीं की पार्टी के राज्यसभा के सांसद और मौजूदा वक्त में राज्यसभा के सभापति ने मंच से दिया, वो भी मोदी के सामने। Nitish Kumar को किस तरीके से हरिवंश, जो कि सभापति हैं राज्यसभा के, उन्होंने जवाब दिया है, उनके सवाल का सुनाते हैं और बताते हैं विस्तार से। नई संसद के उद्घाटन कार्यक्रम का विपक्ष ने जमकर विरोध किया। जब इसे देश को प्रधानमंत्री मोदी ने समर्पित किया तो कई दलों के सांसद और प्रतिनिधि इसमें नदारद दिखे। bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar और उनकी पार्टी जदयू ने भी इसका विरोध किया। उन्होंने हाल ही में पूछा था कि आखिर नए संसद भवन की जरूरत ही क्यों पड़ी। हालांकि उनके ही दल के सांसद और राज्यसभा में सभापति हरिवंश नारायण सिंह ने अपने संबोधन के दौरान बताया कि आखिर नए भवन की आवश्यकता क्यों थी। हरिवंश नारायण ने सिंह ने कहा कि आने वाले वर्षों में परिसीमन के कारण सदस्यों की संख्या में बढ़ोतरी की संभावना एवं संसद की बढ़ती हुई जिम्मेदारियों को देखते हुए वर्तमान संसद भवन में स्थान का अभाव महसूस किया जा रहा था। संसद के दोनों सदनों के सदस्यों ने प्रधानमंत्री से नए भवन के निर्माण का आग्रह किया था। हमारा वर्तमान संसद भवन देश की लोकतांत्रिक गतिविधियों का जीवंत केंद्र रहा है, हमारी प्रगति का मार्गदर्शक रहा है। यह भवन भारत की स्वतंत्रता प्राप्ति तथा संविधान निर्माण से लेकर के हमारी गौरवशाली लोकतांत्रिक यात्रा के दौरान अनेक ऐतिहासिक घटनाओं का साक्षी भी रहा है। Nitish Kumar, जो कि bihar के मुख्यमंत्री हैं और जदयू के एक तरीके से सर्वे सर्वा हैं, उन्होंने सवाल पूछा था कि आखिर नए संसद भवन को बनाने की जरूरत ही क्या है। आज़ादी के समय जो भवन था उसी को और विकसित करना चाहिए था, अलग से नया बनाने का कोई मतलब नहीं है। देश के पुराने इतिहास को बदला और मिटाया जा रहा है। इसी का जवाब देते हुए हरिवंश नारायण सिंह ने जवाब दिया कि ज़रूरत के हिसाब से पुराना संसद भवन छोटा था और इसे विस्तार करने की या विस्तार देने की ज़रूरत थी। बता दें कि जब से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों से नए संसद भवन का उद्घाटन होने का ऐलान हुआ था, उस दौरान से ही लगातार इसका खूब विरोध हुआ। बड़ी बात यह है कि तमाम विपक्षी दल, जिसमें से 20 से ज़्यादा बड़ी पार्टियां शामिल हैं, जिसमें जदयू भी है, इन तमाम लोगों ने खुलकर के इसका विरोध किया। जदयू तो इस स्टैंड पर थी कि इसकी ज़रूरत ही नहीं थी। Lalan Singh तो इससे एक कदम आगे बढ़ते हुए, जो कि पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, वो ये कहते नजर आए कि जो नया संसद भवन है, जब उनकी सरकार आएगी, यानी कि जब bihar से जो जिस कवायद को वो अमली जामा पहनाने की कोशिश कर रहे हैं 24 के चुनाव के पहले, अगर सफल रहता है प्रयोग, 24 में मोदी को सत्ता में आने से रोका रोक पाते हैं वो, तो इस संसद भवन का इस्तेमाल कुछ और कामों के लिए होगा, यानी कि इसमें संसद इस, इसको संसद के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, ये ऐलान कर रहे Lalan Singh ने। उनकी पार्टी के स्टैंड पर उन्हीं की पार्टी से आने वाले राज्यसभा के सांसद, जो कि लगातार जो है सभापति बने हुए हैं, पार्टी ने कोई उन पर एक्शन नहीं लिया। आरोप लग रहे हैं उनके ऊपर जो है Nitish Kumar के ऊपर प्रशांत किशोर की तरफ से कि हरिवंश नारायण सिंह के ही सहारे Nitish Kumar ने अभी भी बीजेपी से बातचीत जारी रखी है और Nitish Kumar कभी भी पलटी मार सकते हैं। तो नए संसद पर हो रही खूब सियासत के बीच में जदयू के सवाल और जदयू के ही राज्यसभा के सांसद जो मौजूदा वक्त में सभापति हैं उन्होंने जवाब दे दिया है। अब ऐसे में देखना होगा कि अब जदयू इस पूरे मामले पर क्या कहती है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।